मैं हूँ शाम भैटिया और आप सबका वेलकम करता हूँ E-Academy 123 पर चलिए आज हम बात करते हैं एक बहतरीन कोश्चन जो की J-E के प्रिवेश शिप्ट में आया हुआ है January 2020 और 8 साफ दो January को ये कोश्चन पूछा गया था शिप्ट सेकंड में फीजिक से ये कोश्चन है ये लॉजिक गेट के बारे में दिया है ये तो सेमिकंड़क्टर डिवाइस एंड सर्कुिट्स की अगर आपन बात करें तो वहाँ पर इसे कोश्चन बनते हैं तो ये जो कॉंबिनेशन है ये नेंड और नॉट गेट को मिला कर बना है या और सिंपल लेंग्वेज में कहूं तो एंड नॉट गेट को मिक्स अप करके इसको बनाए गया ठीके तो ये इसके चार पॉसिबल आप्शन से भी दे रखे आपन को चार पासिबल आप्शन से भी दे रखे हैं इनको चारों आप्शन क्यों नहीं हो सकते इसका क्या आंसर होगा यह पूरा इस वीडियो में पर डिसकस करने वाले हैं है ना तो अगर आप नीट और जेई की प्रिप्रेशन कर रहे हैं तो यह लेक्चर यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉडट होने वाला चेलिए बात को शुरू करते हैं बात को शुरू करने से पेले रोजाना की तरह मैं आपके साथ एक और इंफर्मेशन से करता हूं क should scale on academy पर भी पड़ाता हूं तो वहां पर अभी एक बहुत ही बहतरी चीज है ना अब वहां पर और एक बहुत ही च्रीठीज चल रही है पास तक का है इसके लिए code आपको जो लिखा है ये शाम बाटिया physics code यूज़ करके आगे प्रोसिट कर लेना है दूसरी बात यहां पर आती ही कि unacademy में एक talent reward examination भी हो रहा है जो कि 23rd gen को होने वाला है कब होने वाला 23rd gen को और ये 2 होने वाला ये 10 बज़े के बाद होगा तो इसमें 7th, 8th, 9th, 10th और IT की J की preparation करने वाले और NEET की undergraduate की preparation करने वाले लोग भी इसमें शामिल हो सकते हैं पूर इसमें exciting scholarships है और rewards है और rewards क्या-क्या है देखो देखते से मज़ा आ जाएगा आपको रेंक 1 को मिलेगा Macbook है यार मज़ा ही आ गया रेंक 2 और 3 को मिलेगा Apple iPhone अब और क्या चाहिए जिए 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 स्वर्ग के समकक्षे चलो बहुत बढ़िया उसके बाद बो रेंक 425 पर होगा तो और Amazon Echo Dot भी मिल सकता है जब 6-40 के बीच रेंक हो और अगर रेंक आपकी 41 से लगाकर 100 के बीच में अगर fluctuate कर रही है तो Amazon Watcher से काम चला लीजिए और उसके बाद अगर होई तो आपको scholarship का ये वाला बेंड मिलेगा 100% scholarship 1-10 के बीच में 11-25 के बीच में 75% है ना और आप पूरा इसको देख सकते हैं और ये बेचे से स्टार्ट भी हो गई है ना ये 5th of the gen से स्टार्ट होने वाली कबसे 5th of the gen से ये भी 5th of gen से ये भी 5th of gen से तो जिस जिसे मंजिल बेच, qr बेच, early racer बेच, इन सबको अगर आपको प्रोसिट करना है तो आप जोइन कर सकते हैं और एक कोशन पर मैं आपको छोड़के गया था चलो तो इसको सौल करना है इसमें क्या निकालना है आउट पूट निकालना है तो ये वाला जो कोशन है ये वाला जो क्योशन है this is asked in jay previous year जे की previous year में इसको पूछा था ये जे ने पूछा था तो no doubt जहिर से बात है कि इसका अपनक ये कितना है 1 है बिल्कुल सही सर 1 है ये क्या है not gate तो not gate की property क्या होती है कि जिसे not gate में समझा देता हूँ ये जिसे not gate की property क्या होती है कि इधर अगर आप one दे रहे हो तो output zero मिलेगा और अगर input आप कुछ और दे रहे हो यह जिरो दे रहे हो तो output कितना मिलेगा one मिलेगा उल्टा कर देता है ये क्या कर देता है invert कर देता है और दूसरा gate केतना है end gate है इसको भी समझाए दूमें ये अगर ठाप B कर देता है लेकिन यह तो डॉट लगा हुए iेis में क्या कै अगया हुए है प्लस एक not gate भी अटेच किया गया है इसमें not gate भी अटेच किया है तो ये total मिला के क्या बन जाता है बोलो ये net gate बन जाता है क्या बनता है anand aand में अभी ता output आपको इसी कपूछा गया है यहां से आपने क्या दिया input में 1 उल्टा कितना हो जागा जीरो हो जाएगा यहां 0 तो यहां पर भी 0 अब यहां पर भी 0 अब यह क्या कर देता 0 का not कितना होगा बोलो 1 अब इसका input कितना हो जाएगा इसका input यहां से निकल गया है, यह 0, यह 0, तो यह क्या कर देता है, product करता है, तो 0 into 0, और 0 का not 1, यास, ऐसे ही सोचना पड़ेगा, तभी मामला जमेगा, नहीं तो नहीं जमेगा, है ना, तो यह 1, यहां पर भी 1, यहां पर भी 1 और output आते हैं, और यहां से क्या जा रहा है, 0, तो अब क्या जाएगा, 0 into 1, तो answer कितना आएगा, 0 आएगा, लेकिन यहां क्या बैठा हुआ, not बैठा हुआ है, तो 0 को वापस क्या बना देगा, 1 बना देगा, यहां से 1 बना, अब यह क्या कर रहा है, यह भी multiply कर रहा है, किसका, 1 और 1 का, तो output कितना जाएगा, 1 ही तो जा जो actual condition केसी बन रही है, आपके पास AC बन रही है, बात clear हो गई, मतलब जो gate दिया गया है, end gate उसमें not fit कर दिया, इसने, यह 1 into 1 कितना आया होगा, और 1 का not कितना आया होगा, आपके पास, बोलो, 1 यहां not get बेठा तो 1 का not कितना आया होगा, 0, अच्छा, 1 का not 0 होता है, हाँ, बिल्कुल 1 का not 0 होगा दा, तो फिर दिखाओ कुछ ऐसा option अपन को, है ना, तो इसमें कौन सा option है, आपके पास, फोर्थ वाला option जो आ रहा है, वो 0 जा रहा है, ठीक है, बाकी, और यह कितना, बाकी option को देख लीची, will not execute, यह जबकि condition है, जब invalid input दिया जा है, क्या दिया ज logic है, यह B-tech और M-tech में पढ़ाया जाता है, आपसे कोई नहीं पुछेगा, fuzzy logic की value 0 और 1 के बीच में लाई कर सकती, 0.9, 0.8, 0.6, यह क्या हो जाती है, toggle between इसके और इसके बीच में, यह toggle का मतलब या 0 या 1 के बीच में चलेगा, वो meaning है, लेकिन extra meaning इसका यह भी होता है, तो fuzzy means ने, j means ने, पुछा था, ask the question, अब कितना आसान है, कितना आसान है, ऐसे निकाल दिया आपने, तो इस type से question आपने क्या कर सकते हैं, ला सकते हैं, इसमें देखू, है ना, तो यह वाला question, ask the day, 8th January 2020, shift second पुछा गया, तो y का output पुछा गया था, आपसे, y का output, तो इस type से कोई doubt हो, है ना, कुछ query रेगे, तो आप comment box मुझसे push दीजीगा, है ना, बाकी, मिलते हैं आगले वीडियो में, आगले concept, बाबाई,